Hi friends, myself Arun Yadav and welcome back to another important video. Friends, आज की इस वीडियो के माध्यम से कक्षा 10 के बच्चों के लिए हिंदी का एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे देख सकते हैं कि इस चैप्टर का नाम है हिंदी पद्य साहित्य का विकास से जितने भी टाइप के यहाँ पे क्वेश्चन आते हैं वो सारे के सारे मैं करवाने वाला हूँ। और इस चैप्टर से, ठीक ना, पाँच नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके बोर्ड के पेपर में। बात नहीं मानोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसी चैप्टर से पाँच नंबर का सवाल पूछा गया है कि छायावाद की दो विशेषता लिखिए, प्रगति, प्रगतिवादी युग की दो प्रवृत्तियाँ लिखिए, प्रयोगवादी युग के किसी एक कवि का नाम लिखिए और उनकी रचना का नाम लिखिए, खादी का अर्थशास्त्र किसकी रचना है, रेशमी टाई किस विधा की रचना है। इसे सभी सारे जो क्वेश्चन है इसी चैप्टर से रिलेटेड है, ठीक ना। तो अगर आप चाहते हैं कि इस पांचों में पांचों नंबर का सोल्यूशन को हल करना तो इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखना, थोड़ा भी स्किप मत करना। और यहाँ पे देख सकते हैं ये जो पेपर है प्री बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए है, ठीक ना, ये जो करवाया जा चुका है इसी चैनल पर, ठीक ना। तो बोर्ड के पेपर में सेम टू सेम पाँच नंबर का इसी चैप्टर से आने वाला है। तो वीडियो को थोड़ा भी स्किप मत करना, शुरू से अंत तक देखना। और चैनल पे पहली बार विजिट किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में सारे बेल आइकन जरूर प्रेस करना, ठीक ना। तो चलिए आज का सेशन बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। और इन जितने भी मैं यहाँ पे क्वेश्चन बताया हूँ सारा का सारा डिटेल्स इस क्वेश्चन का जवाब इसी वीडियो में आपको मिल जाएगा, ठीक ना। तो वीडियो को कंप्लीट शुरू से अंत तक जरूर देखना। चलिए आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ पे देख सकते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है आपका कि रीतिकाल की प्रमुख विशेषताएं बताइए। देख सकते हैं कि 2016 की अन्य अन्य कोड में, फिर 17 के अन्य कोड में, फिर यहाँ पे देख सकते हैं कि 20 के भी अन्य कोड में पूछा गया बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक ना। 18, 16, 20 कई बार ये पूछा गया क्वेश्चन है। तो रीतिकाल की प्रमुख विशेषताएं आपको बताना है कि रीतिकाल की कौन कौन सी विशेषताएं होती है। कम से कम आपको दो विशेषताएं अपने उत्तर पुस्तिका में लिख के आना है, ठीक ना। तो रीतिकाल की प्रमुख विशेषताएं इस प्रकार है। सबसे पहला जो विशेषता है रीति ग्रंथों का निर्माण, श्रृंगार की प्र-, प्रधानता, ठीक ना। अगला टॉपिक ये है कि ब्रज भाषा की प्रतिष्ठा, सवैये और दोहा, छंदों की अधिक प्रयोग, ठीक ना, प्रशंसा, कला पक्ष की प्रधानता। तो इनमें से कोई भी आप दो लिख देंगे तो आपको यहाँ पे पूरा का पूरा नंबर मिल जाएगा, ठीक ना। चलिए अगला क्वेश्चन की हम बात करेंगे। आप यहाँ पे खुद देखिए कि छायावाद युग की किन्हीं चार प्रमुख प्रवृत्तियाँ एवं चार स्तंभों के उल्लेख कीजिए, ठीक ना। आप खुद देख सकते हैं कि ग्यारह में, चौदह में, पंद्रह में, फिर सत्रह, फिर यहाँ पे अठारह, उन्नीस, बीस, लगातार ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक ना। तो ये बाईस में भी आने की संभावना है, तो वीडियो को मिस मत करना। वीडियो पे लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर कर देना। चलिए समझते हैं कि छायावाद की दो प्रमुख प्रवृत्तियां का उल्लेख कीजिए, ठीक ना। इनमें से कोई भी आप कर सकते हैं कि छायावाद युग, युग की प्रमुख प्रवृत्तियां इस प्रकार है। सबसे जो पहला लिखेंगे वैयक्तिकता की प्रधानता, सौंदर्य भावना, प्रकृति का मानवीकरण, नैराश्य की भावना, रहस्य भावना, चिंतन की प्रधानता। इनमें से जितने भी मैं छः बताया हूँ, छः में से आप कोई भी दो लिख देंगे तो आपको पूरा का पूरा नंबर मिल जाएगा, ठीक ना। चलिए अब यहाँ पे एक यहाँ पे और मोस्ट इम्पोर्टेंट सवाल देख सकते हैं कि तार सप्तक के कवियों के नाम लिखिए।
ये सवाल देखिए, तार सप्तक के कवियों के नाम लिखना है तो तार सप्तक के चार कवियों के नाम लिखिए, ठीक ना। ऐसे भी क्वेश्चन पूछ के आता है कि प्रथम तार सप्तक के कवियों के नाम लिखिए या तार सप्तक के चार कवियों का नाम लिखिए। तो प्रथम तार सप्तक के कवि हैं अज्ञेय, ठीक ना, गजानन माधव, मुक्तिबोध, नेमिचंद्र जैन, भारत भूषण, प्रभाकर माचवे, गिरिराज कुमार माथुर तथा रामविलास शर्मा, ठीक ना। तो जो पहला पूछेगा तो अज्ञेय लिख देंगे और तीन चार पूछेगा तो इन सभी के नाम आपको क्या करना है, अपने उत्तर पुस्तिका में लिख देना है, ठीक ना। चलिए, और इस पे से आपसे ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि दूसरे तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष बताइए, कि जो दूसरा तार सप्तक था वो कब लागू किया गया था, कब आया था, तो उन्नीस सौ इक्यावन में लाया गया था, ठीक ना। और जो पहला था वो उन्नीस सौ तैंतालीस में आया था, ठीक ना। इन सभी चीज़ों को याद रखना है। चलिए अब हम अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपके सामने डिस्कस करेंगे। यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन ये है आपका कि नई कविता की दो प्रमुख कवियों तथा उनकी रचनाओं के नाम लिखिए। ये देखिए ये क्वेश्चन आया आया हुआ है, ठीक ना। यहाँ पे ये क्वेश्चन ये पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक ना, कि अज्ञेय की एक रचना का नाम लिखिए। तो अज्ञेय यहाँ पे नई कविता के जो लेखक हैं सबसे पहले लिखे थे हरी घास पर क्षण, हरी घास पर क्षण भर, सुनहरे शैवाल, ठीक ना। जो दूसरा हो, होगा आपका आंसर भवानी प्रसाद मिश्र और गीत फरोश, खुशबू के शिलालेख, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल देख सकते हैं यहाँ पे कि रीतिबद्ध और रीतिमुक्त काव्य धारा के दो दो कवियों के नाम लिखिए। या आपसे ऐसे भी क्वेश्चन कर सकता है कि रीतिकाल के रीतिबद्ध कवियों के किन्हीं दो के नाम लिखिए या किन्हीं दो रीतिमुक्त कवियों के नाम लिखिए, ठीक ना। आपसे क्वेश्चन एग्जाम में कई बार से बदल के पूछ लेता है, तो आपको थोड़ा सा भी हेजिटेट नहीं होना है। चलिए तो सबसे पहले लिखेंगे रीतिकाल के रीतिबद्ध कवि के नाम केशव और बिहारी जो है रीतिबद्ध काव्यधारा तथा घनानंद और वृंद बिहारी जो वृंद है वो रीतिमुक्त काव्यधारा के कवि है। केशव और बिहारी क्या है, रीतिबद्ध काव्यधारा, और घनानंद और वृंद जो है रीतिमुक्त काव्यधारा के कवि है, ठीक ना, इस तरीके से। और यहाँ पे देखिए अगला जो सवाल है प्रगतिवादी काव्य की दो विशेषताएं लिखिए, ठीक ना। यहाँ पे देखिए ये पेपर में देखिए यहाँ पे लिखा गया प्रगतिवादी युग की दो प्रवृत्तियां लिखना है। यहाँ पे प्रयोगवादी के भी किसी एक कवि का नाम लिखना है और उनकी रचना का नाम लिखना है, ये भी सवाल बताने वाला हूँ, ठीक ना। तो यहाँ पे देखिए प्रगतिवादी काव्य की दो विशेषताएं कौन कौन सी होंगी। सबसे जो पहला होगा प्रगतिवादी काव्य पूंजीवाद के विरुद्ध विद्रोहात्मक स्वर मुखर करता है। प्रगतिवादी काव्य का वर्ण्य विषय प्रायः रोटी, कपड़ा और मकान की समस्या है, सामाजिक यथार्थवाद और क्रांति की भावना। तो आप ये भी लिख सकते हैं सबसे आसान वाला कि सामाजिक यथार्थवाद और क्रांति की भावना जो है प्रगतिवादी युग की प्रवृत्ति है, ठीक ना। चलिए अगला क्वेश्चन समझिए, और ये इस वीडियो का सबसे अंतिम नंबर क्वेश्चन होगा कि प्रगतिवादी काव्य के प्रमुख कवियों एवं रचनाओं के नाम लिखिए या प्रगतिवादी कवियों के नाम लिखिए। तो यह प्रगतिवादी कवि के नाम नागार्जुन, निराला, दिनकर, शिवमंगल सिंह सुमन। तो नागार्जुन के लेखक रचना का नाम प्यासी पथराई आंखें, निराला के रचना का नाम अनामिका, अड़िमा, कुकुरमुत्ता, परिमल, बेला, आराधना, अर्चना, ठीक ना, आदि है। दिनकर की रचना रेणुका, सबसे इनको इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना का नाम है रेणुका, हुंकार, द्वंद्व गीत, ठीक ना। शिवमंगल सिंह सुमन का यहाँ पे विंध्य हिमाचल, ठीक ना। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी हुई, तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करने, करना मत भूलिएगा। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।